नमस्कार दोस्तों, ओसीएन नेटवर्क में आपका स्वागत है। मैं हूं Omkar Chaudhary. वैसे तो kangana ranaut एक पंगेबाज अभिनेत्री के रूप में जानी जाती है और वो इतनी बोल्ड है, इतनी फ्रैंक है और इतनी निडर और दुस्साहसी है कि वो किसी से भी भिड़ जाती है। उसे लगता है कि कुछ गलत हो रहा है तो फिर वो सच के लिए संघर्ष करने के लिए किसी भी सीमा तक जाने के लिए तैयार रहती है। और इस चक्कर में kangana ranaut का किस किस से पंगा नहीं हुआ है अभी तक। संजय राउत, इसके अलावा महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, जावेद अख्तर और ऋतिक रोशन से लेकर के कई लोगों को उन्होंने, और दिलजीत दोसांझ अभी किसान आंदोलन के समय, उससे पहले अनुराग कश्यप, कई ऐसे चेहरे हैं जिनके साथ kangana ranaut के खुले पंगे हुए हैं और kangana ने बाकायदा स्टैंड लिया है, चुनौती दी है और वो घबराई नहीं है। उनके खिलाफ बहुत सारे मामले मुंबई में, महाराष्ट्र में, यहाँ तक के कर्नाटक में भी दर्ज कराए गए, चंडीगढ़ में भी दर्ज कराए गए और अगर मैं गलत नहीं हूं तो एक मुकदमा बिहार या झारखंड में भी दर्ज कराया गया था, जिस पर kangana ranaut ने यह कहा था कि मेरे खिलाफ तो केवल हंसने के लिए भी मामले दर्ज कराए जा चुके हैं। और जिस तरीके से कुछ लोग और एक तबका जिनमें वामपंथी सोच के लोग हैं, कांग्रेस सोच के लोग हैं और कुछ संप्रदाय विशेष से ताल्लुक रखने वाले लोग भी हैं, उन्होंने समय-समय पर उन्हें परेशान करने के लिए किस-किस तरह के एलिगेशन लगाते हुए उनके खिलाफ मामले दर्ज कराए हैं, ये अब किसी से छिपा नहीं है। और महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ जो उन्होंने स्टैंड लिया था, ख़ास तौर से जो अभिनेता जिन्होंने सुसाइड किया था या जिनकी हत्या की गई थी, सुशांत सिंह राजपूत, उसका खुलासा तो आज तक नहीं कर पाई सीबीआई भी। सीबीआई को भी जांच अपने हाथ में लिए हुए काफ़ी समय हो गया है। पिछले साल 19 अगस्त को सीबीआई ने उसकी जांच अपने हाथ में ली थी और अब उस जांच पड़ताल को चलते हुए भी छह महीने से ज़्यादा का समय हो गया है, लेकिन सुशांत सिंह राजपूत का मसला अभी तक भी पता नहीं चल पाया है कि सुसाइड थी या हत्या थी या किन वजहों से सुशांत सिंह राजपूत की वो दर्दनाक मौत हुई थी, अल्प समय मौत हुई थी, जबकि उसका पूरा भरा पूरा करियर उसके सामने पड़ा हुआ था और वो जो जितनी फिल्मों में उसने काम किया था उसने बहुत सफलता के साथ कामयाबी के झंडे गाड़े थे। इसलिए भी लोगों को सुशांत सिंह राजपूत के जाने से अफसोस हुआ था पर और निराशा हुई थी, क्योंकि वो बिहार के एक छोटे से क्षेत्र से आए थे और सीरियल में पहले पहचान बनाई और उसके बाद फिर हिंदी फिल्मों में एक के बाद एक कामयाब फिल्में दी। तो सुशांत सिंह राजपूत वाले मसले पर kangana रनौत ने महाराष्ट्र सरकार और मुंबई पुलिस खास तौर से उसको क्रिटिसाइज किया था कि मुंबई में रहते हुए अब सुरक्षा का भाव जो है वो मन में नहीं रह जाता है। और इसी के बाद से संजय राउत से लेकर के और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, इन सब ने क्रिटिसाइज किया kangana के इस बयान को। कुछ दूसरे लोग भी कूद पड़े थे, जिनमें प्रताप सरनाइक से लेकर के उनके कुछ दूसरे नेता थे, संजय राउत थे। और अल्टीमेटली उसकी परिणति ये हुई थी कि kangana रनौत के बंगले को बीएमसी के बुलडोजर ने उसके एक पार्ट को गिरा दिया। जो मामला बॉम्बे हाई कोर्ट में भी पहुंचा, वहां मुकदमा चला। अल्टीमेटली बॉम्बे हाई कोर्ट ने उसे बिल्कुल गलत कार्रवाई बताया, अवैध गैर कानूनी कार्रवाई बताया जो उसका बंगला तोड़ा गया था, और उसके उसकी भरपाई के लिए, उसके मुआवजे के लिए भी उन्होंने एक सर्वेयर नियुक्त किया था। वो अपनी रिपोर्ट देगा और उसके बाद फिर तय होगा कि kangana रनौत को उनका बंगला तोड़े जाने के बाद कितना मुआवजा दिया जाए। kangana ने दो करोड़ के मुआवजे का दावा ठोका था बीएमसी पर। बहरहाल आज हम बात कर रहे हैं इस पर कि kangana रनौत को कहां से अब वारंट जारी हो गए हैं। हालांकि ये जमानती वारंट है, लेकिन वारंट जारी हुए हैं। और जो खबर आ रही है वो ये है कि अभिनेत्री kangana रनौत की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। जावेद अख्तर द्वारा दायर मानहानि के मुकदमे में मुंबई के मजिस्ट्रेट ने अभिनेत्री के खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। जावेद अख्तर ने kangana पर उनकी छवि खराब करने का आरोप लगाया है। अंधेरी के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट ने kangana रनौत के खिलाफ जमानती वारंट जारी किया है। अभिनेत्री को समन भेजे जाने के बावजूद वो कोर्ट में उपस्थित नहीं हुई थी और इसकी वजह से ही ये वारंट अब जारी किया गया है। कंगना को एक फरवरी को समन जारी हुआ था, उन्हें एक मार्च को कोर्ट में पेश होने के लिए कहा गया था। सोमवार को कंगना कोर्ट में पेश नहीं हुई, जिसकी वजह से कोर्ट ने उनके खिलाफ सख्त कदम उठाते हुए जमानती वारंट जारी कर दिया। कंगना रनौत के वकील ने ये कहा है कि हम इस सम्मन को हाई कोर्ट में चुनौती देंगे और मामले की जो अगली सुनवाई है वो 26 मार्च को होने वाली है। ये पूरा मामला है क्या जिसमें कंगना रनौत को वारंट जारी हुआ है? एक्चुअल में जावेद अख्तर ने कंगना रनौत पर उनके खिलाफ गलत बयानबाजी करने का आरोप लगाया था। जावेद अख्तर ने कहा था कि कंगना ने उनके खिलाफ कई न्यूज़ चैनलों में जाकर के गलत बयानी की है, जिसकी वजह से उनकी छवि पर गहरा असर पड़ा है। इसके लिए उनके ऊपर सख्त कार्रवाई करने की मांग जावेद अख्तर ने की थी। कंगना रनौत ने कहा क्या था? सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद कंगना ने बॉलीवुड की कई हस्तियों पर गुटबाजी का आरोप लगाया था। कंगना ने जावेद अख्तर के बारे में कहा था कि उन्होंने ऋतिक रोशन के खिलाफ केस वापस लेने की धमकी दी थी। जावेद अख्तर ने उन्हें यह भी कहा था कि अगर वो केस वापस नहीं लेंगी तो उनके पास कुछ नहीं बचेगा। कंगना के इन्हीं बयानों की वजह से जावेद अख्तर ने उनके खिलाफ मानहानि का मामला दर्ज कराया था। और ये ऋतिक रोशन वाला मसला क्या है, आपको याद होगा अभी दो दिन पहले ही यानी शनिवार को ही ऋतिक रोशन भी मुंबई की जो क्राइम ब्रांच है वहां अपने बयान दर्ज कराने के लिए पहुंचे थे करीब पौने बारह बजे, और वो करीब सवा दो बजे के आसपास वहां से निकले, दो बीस के आसपास निकले थे। तो काफी देर तक उनके बयान दर्ज हुए। इस मामले पर भी एक नज़र डाल लेते हैं और फिर कंगना को जो नोटिस इश्यू हुआ है, वारंट इश्यू हुआ है, इस पर बात करेंगे। ऋतिक रोशन जो परसों क्राइम ब्रांच में पेश हुए थे, उससे रिलेटेड जो एक न्यूज़ है उस पर एक नज़र डालते हैं। बॉलीवुड एक्टर ऋतिक रोशन शनिवार को कंगना रनौत ईमेल मामले में बयान दर्ज करवाने क्राइम ब्रांच मुंबई के दफ्तर पहुंचे।
kangana ranaut के खिलाफ दर्ज कराए अपने ही एक केस में मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने ऋतिक को समन भेजा था। शनिवार को करीब दो घंटे तक ऋतिक रोशन से क्राइम ब्रांच की टीम ने पूछताछ की। बताया यह जा रहा है कि इस दौरान ऋतिक ने पुलिस को कई दस्तावेज भी सौंपे। ऋतिक रोशन सुबह पौने बारह बजे क्राइम ब्रांच के दफ्तर पहुंचे, जबकि पूछताछ के बाद उन्हें करीब दो बजकर बीस मिनट पर दफ्तर से बाहर निकलते हुए देखा गया। ऋतिक के साथ उनके वकील भी थे। ऋतिक को शुक्रवार को ही पूछताछ के लिए समन जारी किया गया था। ऋतिक kangana ईमेल का यह मामला 2016 से जुड़े एक केस का है, जिसे दो महीने पहले सीआईयू को ट्रांसफर कर दिया गया था। kangana ranaut से जुड़े इस केस का पहले साइबर पुलिस स्टेशन इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। ऋतिक रोशन ने पांच साल पहले आईपीसी के सेक्शन 419 और आई एक्ट के सेक्शन 66 सी और 66 डी के तहत अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया था। kangana ranaut से जुड़ा विवाद इसी के बाद कई महीनों तक ये सुर्खियों में रहा। दोनों ने एक दूसरे को कई लीगल नोटिस भेजे थे, इसलिए इस केस में बाद में kangana का भी स्टेटमेंट लिया जा सकता है। ऋतिक रोशन को साल 2013-14 में उनके मेल आईडी पर सैकड़ों मेल आए थे। नामी वकील महेश जेठमलानी ने मुंबई पुलिस कमिश्नर को इसी संदर्भ में दिसंबर 2020 में एक पत्र लिखा था कि उस केस में अभी तक कोई प्रगति नहीं हुई है। उसी के बाद मुंबई पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह ने यह केस साइबर सेल से सीआईयू को ट्रांसफर कर दिया था और kangana ranaut ने कथित तौर पर ऋतिक रोशन पर यह आरोप लगाया था कि वो उनके साथ रिलेशनशिप में थे और उन्होंने शादी करने से इनकार कर दिया था। इसके बाद दोनों के बीच काफ़ी टाइम तक एक दूसरे को कानूनी नोटिस भेजे गए थे। तो kangana का जो ये मामला है, ये एक्चुअल में जो अंधेरी की कोर्ट ने उनको जमानती वारंट जारी किया है, वो ऋतिक रोशन वाले मामले से ही जुड़ा हुआ है। कंगना ने और उनकी बहन रंगोली ने ट्वीट करके भी ये आरोप लगाए थे कि जावेद अख्तर ने कंगना को अपने घर बुला करके डांटा था, धमकाने की कोशिश की थी और ये कहा था कि वो ऋतिक रोशन और उनके परिवार के खिलाफ उन्होंने जो मामले दर्ज कराए हैं या जो बयानबाजी की है वो इन्हें वापस ले, नहीं तो वो बर्बाद हो जाएगी। कंगना ने तो यहाँ तक कहा था एक इंटरव्यू में कि जावेद अख्तर ने उन, उनको धमकाया था कि तुम सुसाइड कर लोगी, तुम्हारे पास कोई काम नहीं बचेगा, यानी सब काम छिन जाएगा तुमसे। डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में इस तरह की धमकियां दी गई थी। और कंगना ने समय-समय पर कुछ लोगों को निशाने पर लिया है, जिनमें जावेद अख्तर भी हैं, करण जौहर भी हैं और महेश भट्ट भी हैं। कुछ कैंप हैं जिनको कंगना अपने निशाने पर लेती आई है और इनको मूवी माफिया या फिल्म इंडस्ट्री का एक सुसाइडल गिरोह भी कहती रही है कि ये लोग ऐसे हालात पैदा कर देते हैं संघर्ष करने वाले कलाकारों के साथ, टैलेंटेड कलाकारों के साथ, कि उसके सामने कोई चारा बचता नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे मसले रहे हैं जिनमें कंगना के अलग-अलग हस्तियों के साथ, अलग-अलग लोगों के साथ पंगे हुए हैं और छोटे-मोटे पंगे नहीं हुए हैं, बड़े हुए हैं। अभी हाल में हमने देखा है किसान आंदोलन के समय भी दिलजीत दोसांझ के साथ उनका बहुत लंबा मामला चला। पंजाब की एक महिला को टैग करते हुए, उनका फोटो लगाते हुए कंगना ने कुछ एक ट्वीट कर दिया था और शायद शाहीन बाग की एक दादी समझ करके उन्होंने वो ट्वीट किया था, लेकिन जल्दी ही उनको जब ये एहसास हुआ कि ये गलत फोटो है तो उन्होंने उस फोटो को भी और ट्वीट को भी डिलीट कर दिया था। लेकिन तब तक जैसी लोगों की आदत है, जो टारगेट करना चाहते हैं, उन्होंने स्क्रीनशॉट ले लिए थे और बाद में कंगना को कई दिन तक टारगेट किया गया, जानबूझ करके टारगेट किया गया। कंगना ने अपने ट्वीट में ये बता भी दिया था अगले ट्वीट में कि उनसे गलती हुई थी और उन्होंने वो ट्वीट हटा दिया है। इसके बावजूद उनको टारगेट किया गया था। तो फिर उन्होंने फिर दिलजीत दोसांझ को महीनों तक दौड़ाया और उसका पीछा नहीं छोड़ा। अल्टीमेटली दिलजीत दोसांझ को चुप करके बैठना पड़ा। इससे पहले ऐसे बहुत सारे वाकये हैं जब अलग अलग मौक़ों पर kangana बहुत निडरता के साथ आवाज़ बुलंद करती रही। उनके ट्विटर हैंडल पर अगर आप जाकर के देखें तो ऐसे बहुत सारे ट्वीट आपको मिलेंगे, ऐसे बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे जिनसे पता चलता है कि वो बहुत साहस के साथ, बहुत हिम्मत के साथ, बिना डरे हुए और बिना थके हुए लोगों को ना केवल कटघरे में खड़ा करती है, सवालों में खड़ा करती है, बल्कि देर तक उनका पीछा करती है। जब उनके बंगले को, एक बंगले के एक हिस्से को बुलडोजर लगा करके गिरा दिया गया था, तब भी उन्होंने मुंबई पहुंचते ही पहला काम यही किया था कि एक वीडियो बनाया था, उन्होंने जारी किया था और वो वीडियो काफ़ी देर तक चर्चाओं में रहा, जिसमें उन्होंने कहा था कि उद्धव ठाकरे, आज तुमने मेरा घर तोड़ा है, कल तुम्हारा गुरूर टूटेगा, कल तुम्हारा घमंड टूटेगा। और वो वीडियो काफ़ी चर्चित रहा। इसके बाद भी kangana ने कई ऐसे वीडियो जारी किए थे। तो अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ज्वाइन भी कर सकते हैं, साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।